सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam YouTube channel में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। नीतिशतकम् को पढ़ रहे हैं। आज इसके उनचालीसवें श्लोक को पढ़ेंगे। श्लोक आपके समक्ष है। श्लोक का छंद है वसंत तिलका। इस श्लोक के अंदर आचार्य भर्तृहरि ने एक श्रेष्ठ व्यक्ति की प्रशंसा की है। श्रेष्ठ व्यक्ति का लक्षण बताया है प्रशंसा के माध्यम से। कहा है कि जो श्रेष्ठ व्यक्ति है वो अपने प्राणों को सुखपूर्वक त्याग देता है, परंतु अपनी प्रतिज्ञा अर्थात जो प्रतिज्ञा उसने कर ली है उसको कभी छोड़ता नहीं। आइएगा देखते। आचार्य भर्तृहरि महाराज कहते हैं, लज्जा गुणौघ जननीं जननीमिव स्वाम अत्यंत शुद्ध हृदया मनुवर्तमानां तेजस्विनः सुखमसूनपि संत्यजन्ति सत्यव्रत व्यसनिनो न पुनः प्रतिज्ञाम्। आइएगा अब अर्थ के लिए इन पदों का अन्वय करते हैं। इस प्रकार से पदों को रखना चाहिए हमें। ये लीजिएगा। अन्वयः सत्यव्रत व्यसनिनः तेजस्विनः असून अपि सुखं संत्यजन्ति पुनः अत्यंत शुद्ध हृदयम अनुवर्तमानां हृदयाम, या ऐसा होगा हृदयाम, आ, जननीम इव लज्जा गुणौघ जननीम त्वाम प्रतिज्ञाम न त्यजन्ति। ठीक है, आइए अर्थ सरल हो गया। कहते हैं कि सत्यव्रत का व्यसन है, माने सत्यव्रत ही जिसका स्वभाव है, सत्यव्रत को धारण करना है, तो सत्यव्रत के स्वभाव वाले तेजस्वी व्यक्ति का के तेज, जो तेजस्वी व्यक्ति हैं, वे असून अपि, असून माने प्राणों को, अपि माने भी, सुखम माने सुख पूर्वक संत्यजंती छोड़ देते हैं। दुख नहीं होता प्राणों को छोड़ने में। पुनः किंतु, पुनः का अर्थ है लेकिन, किंतु अत्यंत शुद्ध हृदयाम अनुवर्तमानानाम जननीम इव। यहाँ एक उपमा दे रहे हैं। जैसे अत्यंत शुद्ध हृदय वाली व्यवहार करने माने शुद्ध हृदय से व्यवहार करने वाली जो जननी होती है, माता होती है, वो माता अपने पुत्र को शुद्ध हृदय से, पवित्र हृदय से, साफ़ मन से, सच्चे मन से प्यार करती है। तो कहते हैं कि जय अत्यंत शुद्ध हृदयाम अनुवर्तमानाम जननीम माता के समान माने समान, कौन लज्जा गुणौघ जननीम स्वाम प्रतिज्ञा माने स्वाम माने अपनी प्रतिज्ञा, कैसी प्रतिज्ञा? कहते हैं जो ऐसी प्रतिज्ञा जिस प्रतिज्ञा के माध्यम से लज्जा गुणा गुणौघ जननी माने लज्जा आदि गुण, माने लज्जा, बहुत सारे गुण, लज्जा भी एक गुण है, गलत काम को करने में लज्जा आती है तो लज्जा है और अपने बहुत सारे अच्छे गुण हैं, प्रेम करना आदि, इन गुणों को, इन लज्जा आदि गुणों के समूह को हमारे हमारे समूह को जननी माने उत्पन्न करने वाली स्वाम प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा के माध्यम से मैं प्रतिज्ञा कर ली कि मैं अब कोई गलत काम नहीं करूँगा मैं, ठीक है, प्रेम करूँगा सबको, सत्य का पालन करूँगा, तो ऐसी उस प्रतिज्ञा को, कैसी ये भी ऐसी प्रतिज्ञा है लज्जा आदि गुणों को, जैसे माता होती है शुद्ध हृदय से व्यवहार करने वाली, तो ऐसी ही अपनी प्रतिज्ञा को न त्यजंती, उसको नहीं छोड़ते हैं, प्राणों को छोड़ देंगे परंतु अपनी प्रतिज्ञा को नहीं छोड़ेंगे। या अपने एक माने अच्छे गुणों को धारण करने वाली जो प्रतिज्ञा है उसको एक शुद्ध हृदय से व्यवहार करने वाली माता से उपमा दी गई है, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। अब इसका हिंदी भी देख लीजिएगा। सत्यव्रत में रुचि रखने वाले तेजस्वी लोग प्राणों को भी सुखपूर्वक छोड़ देते हैं, किंतु वे अत्यंत शुद्ध हृदय वाली, अनुकूल आचरण करने वाली माता के समान लज्जा आदि गुणों के समूह को उत्पन्न करने वाली अपनी प्रतिज्ञा को नहीं छोड़ते। ठीक है, चलिएगा आप थोड़ा सा व्याकरण का पाठ देख लेते हैं इसमें। ये है आपका सत्याव्रता व्यसन व्यसनिना, ये प्रथमा व्यक्ति बहुवचनांत है, ठीक है? और तेजस्विना, ये भी प्रथमा व्यक्ति बहुवचनांत है। असून ये द्वितीय व्यक्ति बहुवचनांत है, असु का जैसे गुरु तो वैसे असून हो गया, ठीक है? प्राण अर्थ होता है इसका। अपि अव्यय सुखम संत्यजंती, माने ये इसका क्या है? क्रिया विशेषण है। क्रिया विशेषण में द्वितीय होती है तो द्वितीय का रूप है ये नपुंसक लिंग, ठीक है? पुनः अव्यय अत्यंत शुद्ध हृदयाम, ऐसा है। अनुवर्तमानानाम जननी, ये जननी के विशेषण है। जननी कैसी? अत्यंत शुद्ध हृदय वाली, अनुवर्तमानानाम माने व्यवहार करने वाली, ठीक है? तो इसमें सब में द्वितीय है, इसमें भी द्वितीय है, इनमें भी द्वितीय है, ठीक है? यहाँ पर समास करेंगे तो समास ऐसे करेंगे, अत्यंत शुद्ध हृदयाम, तो अत्यंतम शुद्धम हृदयम यस्याह सा अत्यंत शुद्ध हृदया ताम अत्यंत शुद्ध हृदयाम, बहुव्रीहि समास होगा, ठीक है। अनुवर्ताना अनुवर्तमानानाम वर्तमानाम, अच्छा वर्तमान अनुवर्तमानाम, तो ये शानच प्रत्यांत है, ठीक है। जननी में द्वितीय हो गया, एवं अव्यपद है, लज्जा गुणौघ जननी, तो लज्जा माने लज्जा एव गुणा, माने लज्जा एव या लज्जा एव गुणः लज्जा गुणः, और लज्जा गुणानाम औघः लज्जा गुणौघः, और लज्जा गुणौघस्य जननी लज्जा लज्जा गुणौघ जननी ताम जननी। तो इसमें पहले कर्मधारय समास हो जाएगा लज्जा गुण का, फिर लज्जा गुण का औघ के साथ में षष्ठी हो जाएगा, फिर लज्जा गुणौघ का जननी के साथ में षष्ठी हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से षष्ठी तत्पुरुष समास। और स्वाम, ये इसी का प्रतिज्ञाम, प्रतिज्ञाम का विशेषण है ना, अव्यपद है त्यजंती है क्रियापद लट लकार का प्रथम पुरुष का एक बहुवचन का, ठीक है। तो ये व्याकरण की दृष्टि से मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया है। तो ये श्लोक हमारा वसंत तिलका का था। तो ये श्लोक हमें यही शिक्षा देता है कि हमें अपने जो अच्छे गुणों को धारण करने के लिए हमने जो प्रतिज्ञा की, अच्छे कार्यों को करने के लिए जो प्रतिज्ञा की है, उसको नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे कितने भी विपत्ति आ जाए, आपत्ति आ जाए, कष्ट आ जाए, दुख आ जाए, और अंततः प्राण भी जाने की स्थिति उत्पन्न हो जाए तो भी प्रतिज्ञा को नहीं छोड़ना चाहिए। तभी हम श्रेष्ठ बन सकते हैं। यही श्रेष्ठ व्यक्तियों का गुण है।
चलिएगा। तो अब आगे का श्लोक है, इसके आगे हम इकतालीसवां श्लोक पढ़ेंगे, ठीक है? हाँ चालीसवां चालीसवां पढ़ेंगे। और अब जो हमारा चल रहा था आ, ये मानशौर्य-पद्धति चल रही थी, वो समाप्त हो गई आज, ठीक है? अब इसके बाद में आएगी हमारी अर्थ पद्धति, और अर्थ पद्धति के अब श्लोक आएंगे, ठीक है? चलिएगा, आगे की कक्षा में मिलते हैं, इनका सभी का लाभ लीजिएगा। सर्वेभ्यो नमः।